गत 30 नवंबर 2021 को SAIL ISP बर्नपुर के कॉन्ट्रैक्टर लेबर सेल द्वारा आईएसपी प्रबंधन और कॉन्ट्रैक्टर्स के बीच एक दूसरे से रूबरू हो अपने विचारों का आदान प्रदान करें। इसी उद्देश्य से बंधन नामक कार्यक्रम का आयोजन बर्नपुर के कॉन्फ्रेंस में किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में ED works ISP Shri A K Singh थे। इनके साथ officiating ED P and A ISP Shri Anup Kumar, CGM P and A ISP Shrimati Sushmita Roy, GMPL HRS and IS Shri Randeep Banerjee मौजूद रहे। इस मौके पर आईएसपी में कार्यरत कई कॉन्ट्रैक्टर्स भी मौजूद रहे। कार्यक्रम की शुरुआत सेल एंथम के साथ हुई। इस दौरान officiating ED P and A ISP Shri Anup Kumar ने सभी का स्वागत किया और कहा कि आईएसपी में स्थायी कर्मियों के साथ ठेका कर्मियों की भूमिका हमेशा ही सराहनीय रही है। आईएसपी के अच्छे और बुरे दिनों में ठेका कर्मी का साथ हमेशा रहा है। उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर्स से आग्रह करते हुए कंपनी हित में आगे भी कार्य करने की बात कही। मुख्य अतिथि ED works ISP Shri A K Singh ने अपने संबोधन में कहा कि प्लांट की सफलता में ठेका कर्मियों की भूमिका सराहनीय है और उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर्स से अपील करते हुए कहा कि आप सभी नई टेक्नोलॉजी को अपनाकर सेफ्टी नियम पालन करते हुए आईएसपी को नई नई बुलंदियों तक ले जाएं। इसके बाद changing business scenario and its impact on contract labour management विषय पर मैनेजर सीएलसी श्री पवन कुमार सिंह ने एक प्रेजेंटेशन प्रस्तुत किया। इसके बाद GMPL HRS and IS Shri Randeep Banerjee ने ease of business creating synergy नामक विषय पर प्रेजेंटेशन दी। इसके बाद पैनल डिस्कशन हुआ, जहां कॉन्ट्रैक्टर्स और प्रबंधन के बीच विचारों का आदान प्रदान हुआ। विभिन्न विषयों पर चिंतन और सुझाव भी दिए गए। कार्यक्रम के अंत में CGM in charge service Shri Sanjeev Kumar एवं officiating ED F and A Shri Rajkumar Sinha ने अपने अपने विचार रखे और प्लांट के उत्पादन में ठेका कर्मियों की भूमिका को सराहनीय बताया।